हमारे इंडिया में मल्टीपल बैंक हैं, मल्टीपल एनबीएफसीज हैं। अगर किसी व्यक्ति का सिबिल स्कोर डाउन है, उसको फिर भी आसानी से हाईएस्ट इंटरेस्ट रेट पर लोन दे दिया जाता है। दिक्कत परेशानी तब बनती है जब व्यक्ति उसको पे नहीं कर पाता है, क्योंकि व्यक्ति को बिजनेस व्यापार में लॉस हो जाता है, जॉब चली जाती है और ईएमआई पे नहीं हो पाती हैं। हमारे एक सब्सक्राइबर थे जिनसे हमारी अभी बात हुई, उन्होंने हमें बताया, उन्होंने एक एनबीएफसी से पचास हज़ार रुपये का लोन लिया। लोन को सिर्फ वो तीन महीने तक ही ठीक ठाक चला पाए, तीन ईएमआई पे कर पाए दस दस हज़ार रुपये की, बाकी वो ईएमआई पे नहीं कर पाए। जब वो ईएमआई पे नहीं कर पाए तो काफ़ी रिकवरी एजेंट ने कॉल करके उनको परेशान किया, डराया, धमकाया, बेइज्जत किया, बहुत ज़्यादा दिक्कत परेशानी में डाल दिया। उन्होंने फिर किसी एप्लीकेशन पर आवेदन किया, वहाँ से सत्तर हज़ार रुपये का लोन ले लिया और उनका जो भी पेनल्टी वगैरह लगा था वो दे करके पीछा छुटा लिया। चोप लग गई, फिर ईएमआई देना सत्तर हज़ार रुपये की चालू कर दी। मतलब वो एक लोन को चुकाने के लिए फिर दूसरा लिए, दूसरा लोन को चुकाने के लिए तीसरा लिए, तीसरा लोन को चुकाने के लिए फिर चौथा लिए। उनको ये गलती नहीं करनी चाहिए थी। देखिए, अगर आपके पास में रुपया पैसा नहीं है तो आप पूरी तरीके से अगर लोन चुकाने में असमर्थ हो चुके हैं तो एक लोन को चुकाने के लिए आपको दूसरा लोन नहीं लेना चाहिए। आपको तभी उस लोन की जो ईएमआई है वो रोक देनी चाहिए। इससे क्या होगा, आपके सिबिल पर इंपैक्ट पड़ेगा, लेकिन आप फ्यूचर में सिक्योर रहेंगे। आप बैंक और एनबीएफसी के दबाव में नहीं आएंगे, आप किसी कर्ज के जाल में नहीं फंसेंगे। आप सिर्फ इतना मान लें, अगर आपके पास में रुपया पैसा नहीं है, बहुत बड़ी खुशखबरी, अ, मत भरो एक भी ईएमआई, अब कुछ नहीं होगा, सिर्फ इतना मान लो। देखो, अगर आपके पास में रुपया पैसा नहीं है तो कोई बैंक एनबीएफसी आपके ऊपर किसी प्रकार की कोई भी लीगल एक्शन नहीं लेगा। बैंक और एनबीएफसी को कंफर्म होता है कि इस व्यक्ति के पास में रुपया पैसा नहीं है, क्योंकि वो आपके पैन कार्ड से प्रॉपर डिटेल कलेक्ट कर लेता है। लेकिन अगर आपके पास में रुपया पैसा है और आप जानबूझ करके ईएमआई नहीं पे कर रहे हैं, तब देखो आपके ऊपर बैंक और एनबीएफसी विलफुल डिफॉल्टर के तहत केस कर सकता है। अगर पैसा नहीं है तो आप बिल्कुल भी ईएमआई मत भरो, कुछ नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ आपके सिबिल स्कोर पर ही इंपैक्ट पड़ेगा। तो इस वीडियो के माध्यम से हम यही कहना चाहते हैं कि एक लोन को चुकाने के लिए दूसरा लोन बिल्कुल ना लें और बिल्कुल जो लो, लॉस है उसको स्टॉप करके जो लोन है पुराना उसको वहीं पर ही रोक दें और आप बिल्कुल भी ईएमआई ना भरें अगर पैसा नहीं है। ठीक है, अपना ध्यान रखें और बीवी बच्चों का ध्यान रखें। कोई दिक्कत परेशानी होती है तो आप हमसे व्हाट्सएप पर वार्तालाप कर सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर। अगर आपका लोन एक लाख रुपए से नीचे का है तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट गाइड कर देंगे, एक लाख रुपए से ऊपर का है तो चार्ज लगेगा, यहाँ पर अच्छे से आपको गाइड कर दिया जाएगा। तो आशा करते हैं इस वीडियो से आपको हेल्प मिली होगी। आप ये समझ करके अपनी टेंशन को दूर रखेंगे कि आपको बहुत बड़ी खुशखबरी मिल रही है और अभी जब तक आपके पास में पैसा नहीं है, एक भी रुपया आपको नहीं देना, एक भी ईएमआई पे नहीं करनी, कुछ नहीं होगा। लेकिन जैसे ही आपके पास में रुपया पैसा हो जाए, इंतजाम ठीक हो जाए, आपका बिजनेस व्यापार बेहतर हो जाए, आप इंस्टेंटली पे कर दें। Thank you so much.